आप सभी का स्वागत है। अभी मैं आप सभी को कंप्लीटली Semi-Government MBBS college के बारे में बताने वाला हूं। बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता है और वो पूछते रहते हैं। इसको देखें कौन-कौन से स्टेट में Semi-Government सीट्स हैं, इस पे कौन-कौन स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, कौन पार्टिसिपेट कहां कर सकता है, नहीं कर सकता है, ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन, अ, फी के साथ मैं आप सभी को देने वाला हूं। कितने कॉलेज, अ, में, अ, कितने परसेंट सीट्स अवेलेबल है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप सभी को देने वाला हूं। इसको समझें, जो मैं आपको बता रहा हूं हर रोज वीडियोज में, उसको समझते चले। मैं हमेशा बोलता हूं, मेरी एक एक बात को फॉलो कर लेंगे तो आपके ऑल इंडिया रैंक पे बेस्ट कॉलेज मिल जाएगा और सभी नॉलेज आपके पास होना चाहिए। शुरू करते हैं। और हाँ, आप सभी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप सभी को ए टू जेड प्रत्येक स्टेट के बारे में लास्ट राउंड तक मैं आपको दूंगा। शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कर्नाटका में Semi-Government MBBS college के बारे में समझ लेते हैं। तो कर्नाटका में जो प्राइवेट कॉलेज है, इनका 55% जो सीट्स है ये Semi-Government, अ, के लिए अवेलेबल है, मतलब कम फी पे इन कॉलेज में MBBS सीट्स अवेलेबल है। ये आप सभी को 1.45 लाख अप्रोक्सीमेटली पर ईयर इसका ये चार्ज लगता है। इसके बाद बात करते हैं तेलंगाना स्टेट का जो 50% प्राइवेट सीट्स है इस पे अवेलेबल है सेमी के लिए 4 लाख पर ईयर इसका फी लगता है। गुजरात स्टेट का बात करते हैं तो यहाँ पे लगभग 75% प्राइवेट कॉलेज का सीट्स है वो भी अवेलेबल है सेमी के लिए। आंध्र प्रदेश में 50% प्राइवेट जो सीट्स है वो अवेलेबल है आप सभी को सेमी के लिए, 15,000 पर ईयर फी है। पंजाब स्टेट में 50% प्राइवेट कॉलेज का सीट्स अवेलेबल है 4 लाख पर ईयर में, ये सेमी है। हरियाणा स्टेट में एक कॉलेज है महाराजा अग्रसेन अग्रोहा में, ये भी अवेलेबल है सेमी के लिए, 1.8 लाख पर ईयर इसका फी है। अब बहुत दुख की बात है, बिहार और उत्तर प्रदेश स्टेट में, ये स्टेट में प्राइवेट में कोई भी सीट अवेलेबल नहीं है गो-, ये सेमी के लिए। No any Semi-Government college या कोई भी प्राइवेट में सेमी सीट नहीं है, Semi-Government सीट नहीं है। इसके बारे में लास्ट में मैं आप सभी को बात करूंगा। राजस्थान स्टेट में तो और खराब सिचुएशन, अब देखो आप सभी को बताता हूं। राजस्थान स्टेट में एक कॉलेज है गीतांजलि, इस कॉलेज में 10 MBBS सीट्स तो अवेलेबल है Semi-Government के लिए। देखो यहाँ पे 1.2 लाख पर ईयर, ठीक है। लेकिन आप सभी देखो राजस्थान स्टेट का जो गवर्नमेंट कॉलेजेस है उन 13 गवर्नमेंट कॉलेज में 35% सीट्स मैनेजमेंट के लिए सरकार ने रिजर्व कर रखा है, जिसका फी 9 लाख पर ईयर है, 9 लाख पर ईयर। अब आप देखो गवर्नमेंट में सरकार, गवर्नमेंट कॉलेज में सरकार 9 लाख पर ईयर ले रहा है मैनेजमेंट सीट्स के नाम पे। ये कितने दुख की बात है। देखो आप सभी, और ये वैसे स्टेट है जिन स्टेट में कट ऑफ आसमान छू रहा है, इसी रीजन से नो सेमी राजस्थान में गवर्नमेंट का भी सीट चला गया है मैनेजमेंट को।
और सरकार तो बस खैर बात करेंगे। अब बात करते हैं वेस्ट बंगाल में 35% प्राइवेट जो कॉलेज है, ये देखो 4 से 5 लाख पर ईयर। जिस भी स्टेट में सेमी कॉलेज है ना वेस्ट बंगाल, देखो कट ऑफ कितना शानदार जाता है, काफी कम कट ऑफ जाता है। उड़ीसा में 85% प्राइवेट कॉलेज अवेलेबल है सीट, 8 लाख पर ईयर, 8 लाख तो ज्यादा है, ठीक है। यहाँ पे छत्तीसगढ़ में भी अवेलेबल है, बहुत कम फी पे अवेलेबल है। ये आप सब भी देखो, आज से आप नहीं पूछोगे कि सेमी क्या है, क्या होता है। अब मैं आपको बता रहा हूं कौन कौन स्टूडेंट्स एलिजिबल है। तो मैं आप सभी को बता दूं, ये जिस भी स्टेट में आप सभी देख रहे हैं, जिस भी स्टेट में सेमी गवर्नमेंट का सीट है उसी स्टेट के स्टूडेंट्स एलिजिबल है सेमी के लिए। मैं थोड़ा एग्जांपल देकर समझाता हूं। सपोज करो कि बिहार और यूपी में कोई भी सेमी कॉलेज या सेमी गवर्नमेंट सीट्स अवेलेबल नहीं है, तो बिहार और यूपी के जो स्टूडेंट्स है वो अदर किसी स्टेट में सेमी गवर्नमेंट के लिए एलिजिबल नहीं है। बिहार यूपी से बिलोंग करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि चलो आ, ये सपोज करो कि कर्नाटका में सेमी जो प्राइवेट में सीट्स है उस पे एडमिशन लेना नॉट पॉसिबल, आप नहीं जा सकते, कर्नाटका स्टेट के स्टूडेंट्स ही एलिजिबल है। हाँ आप सभी, लेकिन आप सभी प्राइवेट और मैनेजमेंट कंप्लीटली जो कॉलेज है अदर स्टेट में वहां पे ओपन सीट होता है, आप जा सकते हैं। मतलब अगर आप सपोज करो मैं बिहार और यूपी या किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, मान लो आप बिहार से स्टेट बिलोंग करते हैं, आप चाहते हैं कि मुझे कर्नाटका में कंप्लीटली प्राइवेट या मैनेजमेंट, वो चाहे डीम्ड का हो या आपका प्राइवेट स्टेट का हो, पार्टिसिपेट लेना, एडमिशन लेना, हाँ तो आप जा सकते हैं, इजिली जा सकते हैं। किसी भी स्टेट के स्टूडेंट्स किसी दूसरे स्टेट में प्राइवेट सीट के लिए जा सकते हैं एडमिशन के लिए, लेकिन गवर्नमेंट के लिए नहीं जा सकते हैं। ये मैंने क्लियर कर दिया। आज के बाद आप आज के बाद से आप नहीं पूछोगे कि भैया क्या होता है सेमी, मैंने आप सभी को बता दिया। मध्य प्रदेश स्टेट में भी वहां पे 100% गवर्नमेंट स्कॉलरशिप देता है, इसीलिए वहां पे बहुत ज्यादा स्टूडेंट इंटरेस्ट लेते हैं आपको प्राइवेट में एडमिशन के लिए। तो मैंने आप सभी को बता दिया, ये रहा कंप्लीट इंफॉर्मेशन। मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया, कौन कौन स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं किस स्टेट में, ठीक है। मतलब बिहार यूपी के स्टूडेंट अदर सेमी में, अदर स्टेट के सेमी में नहीं जा सकते हैं। आई थिंक आप सभी को समझ में आ गया, इसमें कोई डाउट डाउट आपको नहीं होना चाहिए। और कोई डाउट हो तो आप सभी मेरे से बात कर लेना, पूछ लेना, और आ, मैं जो आपको बता रहा हूं ना बस उसको फॉलो करते रहो, ठीक है। आपको इंडिया का बेस्ट कॉलेज मिल जाएगा। मैं आप सभी को बता दूं, अगर आप सभी को काउंसलिंग का प्रोसेस नहीं पता है, बेस्ट रैंक है, आप चाहते हो कि आपके स्टेट और ऑल इंडिया का काउंसलिंग मैं करूं, आपको नहीं पता है, आप मेरा गोल MBBS mobile application download कर लीजिए। सिर्फ और सिर्फ ओनली 1919 सिर्फ इतना ही गवर्नमेंट के लिए मैं चार्ज करता हूं। अंतिम राउंड तक मैं आपको काउंसलिंग करूंगा और प्राइवेट के लिए ये वनली, मैं वनली इसलिए बोल रहा हूं, कुछ स्टूडेंट्स और पेरेंट्स के मन में होता है क्या इतना ही, इससे ज्यादा बाद मिलेंगे, नहीं, सिर्फ इतना है लास्ट राउंड तक, ठीक है। मैं कंप्लीट आप सभी को प्रेफरेंस लिस्ट बनाकर दूंगा, स्टेट का, ऑल इंडिया कोटा का, personal number, personal WhatsApp group आपको मिल जाएंगे। कंप्लीट आप सभी को मैं गाइडेंस करूंगा, बॉन्ड इंफॉर्मेशन रिलेटेड कंप्लीट। अगर आप बॉन्ड, बॉन्डेड कॉलेज में नहीं जाना चाहते हैं वो भी आपके कंफर्टेबल के अकॉर्डिंग बन जाएगा, आप मेरे से बात कर सकेंगे, ठीक है। MBBS, BDS, Ayush, Veterinary सबका प्रेफरेंस मैं बना दूंगा। डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड मैं आपको बता दूंगा, वैसे मैंने बता भी दिया है, ठीक है। और कंप्लीट आप सभी को मैं अवेलेबल रहूंगा, तो ये आप सभी ले सकते हैं, वेलकम है आपको। जो रैंक है ना उस पर जो बेस्ट डिजर्विंग कॉलेज है वो मैं दिला दूंगा। अब बात करते हैं, थोड़ा सा मैं आप सभी को बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट को डाउट ये भी होगा। देखो आ, अगर आप गवर्नमेंट में जाना चाहते हैं गवर्नमेंट सीट्स के लिए, तो गवर्नमेंट सीट्स के लिए या तो 15% एमसीसी आप कीजिए, ठीक है, पंद्रह एमसीसी या ओपन सीट के लिए ओपन सीट्स जैसे बी एच यू एम्स वगैरह हो गया, ठीक है, या 85% आप स्टेट के लिए आइए, ठीक है, 85% आप स्टेट के लिए स्टेट सीट्स आइए, ठीक है। ये कंप्लीट गवर्नमेंट के लिए है, ठीक है, ये कंप्लीट गवर्नमेंट के लिए, ये आपका ओन स्टेट के स्टूडेंट्स ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं और ये 15% किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप पार्टिसिपेट इजीली कर सकते हैं। बस मुझे आप सभी को यही बताना है, कोई डाउट हो तो आप मैसेज करना। All the very best.